अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ ओपन kaliyon wali frock की कटिंग शेयर करूंगी। इसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। ये कपड़ा तकरीबन दो मीटर है, लेकिन इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, तो इसलिए हम इस कपड़े से आसानी से kaliyon wali frock की कटिंग कर सकते हैं। हम फ़्रॉक की कटिंग फ़्रॉक के टॉप से शुरू करेंगे। फ़्रॉक के टॉप की कटिंग करने के लिए हम कपड़े को इस तरह से तय करेंगे जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से एक बार फोल्ड करके हम इसको एक बार और फोल्ड करेंगे। इस तरह से हम अपने टॉप का एक चौथाई जो हिस्सा है उसकी मेज़रमेंट करके उसकी कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम टॉप की लेंथ ले लेते हैं, जो मैंने चौदह इंच ली है। टॉप की चौड़ाई मुझे नौ इंच लेनी है, तो इसलिए मैं नौ पे निशान लगा के और थोड़ा सा कपड़ा ज़ायद छोड़ लूँगी जो हमारा सिलाई में आ जाएगा। और इसी तरह से टॉप की वेस्ट से मैं हाफ इंच छोड़ दूँगी जो हमारा सिलाई में आएगा। और फिर यहाँ से इस लाइन के ऊपर से हम इसको कटिंग कर लेंगे, क्योंकि हम टॉप के कपड़े को अलहदा कर लेंगे दूसरे कपड़े से। और इस साइड से भी अब इसी तरह से मैं काट लूँगी। अब हम टॉप की मेज़रमेंट शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं शोल्डर का नाप लूँगी, जो मैंने छः इंच लिया है, यानी जो हमारा टोटल तीरा है वो छः इंच है। और आर्म होल का निशान मैंने साढ़े सात इंच पर लगाया है। जैसे तीरा हमारा छः इंच था तो उसमें हम डेढ़ इंच और ऐड कर लेंगे। और आर्म होल के निशान से हम इस तरह से एक इंच का निशान लगाएंगे और फिर इस तरह से लाइन लगा लेंगे और लाइन के ऊपर हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। और मैं इस तरह से चेस्ट का निशान नौ इंच पे लगाऊंगी। और इसके बाद मैं वेस्ट का निशान लगाऊंगी। वेस्ट मुझे तैयार आठ इंच चाहिए तो मैं आठ इंच पे निशान लगाऊंगी। और इसके बाद जो हमने आर्म होल का निशान लगाया था, जो कॉर्नर सा बनाया था, वहाँ से हम एक इंच का निशान लगाएंगे। फिर इस तरह से गुलाई की शेप दे देंगे। और फिर इस तरह से जो हमने पहले गुलाई की शेप दी है वहाँ से हम एक इंच अंदर की तरफ देंगे और इस तरह से गुलाई की शेप दे देंगे। और फिर इस तरह से हमें शोल्डर तैयार कितना चाहिए उसका निशान लगाएंगे, जो हमें साढ़े तीन इंच चाहिए। और शोल्डर से इस तरह से हाफ इंच का निशान लगा के हम टेढ़ी लाइन खींच लेंगे। इससे ये होगा कि हमारा शोल्डर अच्छे से बैठ जाएगा। इसके बाद हम टॉप की कटिंग कर लेते हैं। यहाँ से आर्म होल की कटिंग करते हुए जो ये जो हमारी बाहर वाली लाइन है वहाँ से कटिंग करेंगे, अंदर वाली जो लाइन है उसकी हम बाद में कटिंग करेंगे। और फिर इस तरह से जो हमारा बंद वाला कपड़ा है इसको काट के हम खोल लेंगे। और टॉप की साइड से हम एक इंच का कपड़ा छोड़ेंगे ताकि हम बाद में इसको फिटिंग में इस्तेमाल कर सकें। और ज़्यादा कपड़े को हम यहाँ से काट देंगे। और साथ में ही हम टॉप के फ्रंट वाले पार्ट को अलहदा निकाल लेते हैं ताकि उसके भी हम आर्म होल की यहाँ से कटिंग कर लें। अब मैं यहाँ पर नेक का निशान लगाऊंगी, जो मैं तीन इंच पे लगाऊंगी और मुझे वी शेप देना हो तो मैं इसलिए वी शेप में काटूंगी। इस तरह से हम टॉप की कटिंग मुकम्मल करके अब हम कलियों की कटिंग कर लेते हैं। कलियों की कटिंग करते हुए हम सबसे पहले जो हमारा कपड़े का बॉर्डर है वहाँ पे हमने जो कलियों की लेंथ लेनी है उसको नाप लगाएंगे। जैसे मुझे कलियों की लेंथ तैयार जो है वो बीस इंच चाहिए तो इसलिए मैं बीस इंच पे इस तरह से निशान लगाऊंगी। और फिर इस निशान से मैं कपड़े को एक बार और फोल्ड करूंगी, जैसे मैं यहाँ से कर रही हूँ।
इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके अब इसको हम एक बार और तय करेंगे। इस तरह से इस तरफ हम इसको एक बार और फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हम हमारी फ़्रॉक का जो एक चौथाई हिस्सा होगा कलियों का, उसको हम डिज़ाइन करेंगे, यहाँ पे उसका निशान लगाएंगे। जैसे इस कपड़े को तय करने के बाद ये देखें इस कपड़े की चार तय हैं, तो मतलब हम एक कली को डिज़ाइन करेंगे तो वो चार कलियों की हम कटिंग करेंगे। अब हम कलियों की वेस्ट से कितनी चौड़ाई होगी उसका निशान लगाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे चार इंच का निशान लगा रही हूँ। वैसे तुम्हारे टॉप की जो वेस्ट है वो मैंने एट इंच ली थी पहले, इसलिए मुझे दो इंच की एक कली लेनी चाहिए, लेकिन मैं चार इंच की इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मुझे वेस्ट पर कलियों के ऊपर चोंटें डालनी है, तो इसलिए मैं चार इंच का निशान लगा रही हूँ। और कलियों की जो हेम से चौड़ाई होगी वो मैं आठ इंच का निशान लगा रही हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा भी निशान लगा सकते हैं, लेकिन मैंने वो जो वेस्ट है हमारी वहाँ से मैंने उसका डबल किया है। पहले मैंने कली की भी जो वेस्ट है उसका निशान मैंने उस तरफ लगाया है, अब इस तरफ लगाऊंगी। इससे ये होगा कि हमारा कपड़ा की बचत होगी और हम इस कपड़े को ज़ाया नहीं करेंगे। और इस तरफ अब मैं हेम का निशान लगाऊंगी जो पहले मैंने उस तरफ लगाया है, और फिर इस तरह से यहाँ से लाइन खींच लूँगी। वैसे तो मुझे कलियों की जो वेस्ट है वही चार इंच नहीं दो इंच लेनी चाहिए थी, लेकिन मैं जो कलियाँ डाल रही हूँ इसको भी मैंने चोंटें डालनी है वेस्ट पर, तो इसलिए मैं चार इंच पे ले रही हूँ। अगर आप kaliyon wali frock चोंटों के बगैर बनाएं तो इस तरह से दो इंच ही लेंगे। हमारे टॉप की जो वेस्ट थी वो एट इंच थी। एट इंच को हम फोर में डिवाइड करें क्योंकि हमें फोर कलियाँ बनानी है। फोर में डिवाइड करेंगे तो उसका दो ही आएगा, तो इस तरह से आप दो पे निशान लगाइएगा। इसी तरह से सारी कलियों के निशान लगाएंगे। एक की वेस्ट हम ऊपर की तरफ और दूसरे की वेस्ट नीचे की तरफ करके हम चारों कलियों का निशान लगा लेंगे। ये जो सारी लाइंस लगाई हैं इनके ऊपर हम इस तरह से कटिंग कर लेंगे। और यहाँ पर इस लाइन के बारे में इस तरह से एक इंच छोड़ रही हूँ जो हमारा सिलाई में आएगा, यानी मार्जिन होगा जैसे हमने टॉप पर छोड़ा था। और ये हमारी फ़्रॉक की जो साइड वाली कलियाँ हैं ये वो कलियाँ होंगी। अब हमारी जो बाकी की तीन कलियाँ हैं उनकी भी कटिंग इसी तरह से कर लेंगे। और अब हम बाकी बचे हुए कपड़े से स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। स्लीव्स की कटिंग करने के लिए मैं कपड़े को इस तरह से तय करूँगी। ये देखें डबल है और डबल को फिर एक बार तय कर लेंगे। इस पर भी हम बाजू के आधे हिस्से की मेजरमेंट करेंगे। इसे इस तरह से बाजू की जो चौड़ाई है मुझे आठ इंच चाहिए, तो एक इंच का कपड़ा मैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा छोड़ दूँगी जो मार्जिन के लिए छोड़ेंगे हम। और फिर यहाँ से इस कपड़े को काट लेंगे। जैसे ये हमारे बाजू की चौड़ाई थी आठ इंच, तो इस तरह से आठ इंच पे निशान लगाएंगे और शोल्डर की तरफ से इस तरह से हम तीन इंच का निशान लगाएंगे।
इस तरह से लाइन लगाने के बाद अब हम यहाँ से शोल्डर को गुलाई की शेप दे देंगे और फिर यहाँ से जो हमने शोल्डर को गुलाई की शेप दी है वहाँ से हम एक इंच का निशान इस तरह से लगाएंगे और फिर अंदर की तरफ हम एक लाइन खींचेंगे। अब हम स्लीव्स की जो चौड़ाई है, यानी मतलब ये हाफ बाजू है, तो कोने से कितनी चौड़ाई है उसका निशान लगाएंगे। जैसे मैं सात इंच पे निशान लगा रही हूँ तो जो हमें तैयार सात इंच चाहिए और एक इंच का निशान हम मार्जिन के लिए लगा लेंगे। और इसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। ये जो बाहर वाली लाइन है यहाँ से शोल्डर की कटिंग करेंगे। इस तरह से स्लीव्स की कटिंग करने के बाद अब हम स्लीव्स को खोल के ये जो यहाँ से शोल्डर का हमने निशान लगाया था एक इंच अंदर की तरफ, यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। अब जो हमारी स्लीव्स का फ्रंट का पार्ट होगा। और यहाँ पर एक छोटा सा कट लगा लें। यहाँ से हम स्लीव्स को शोल्डर के साथ जोड़ेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो।